Hello viewers, KB Thind class में आप सबका स्वागत है और आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं NCERT psychology class12 के चैप्टर नंबर टू आत्म एवं व्यक्तित्व के अंतर्गत Aham Raksha Yuktiyaan. तो शुरू करते हैं आज की क्लास। Aham Raksha Yuktiyaan, जिन्हें Ego Defence Mechanism भी कहा जाता है। Ego Defence Mechanism का विचार सिगमंड फ्रायड के द्वारा दिया गया था। फ्रायड के अनुसार मनुष्य अपना ज्यादातर व्यवहार दुश्चिंता यानी एंजाइटी के साथ एडजस्ट करने के लिए करता है, क्योंकि इसके पहले हमने ये पढ़ा था कि फ्रायड का ये मानना है कि व्यक्ति सुखेप्सा सिद्धांत पर काम करता है, वो सुख चाहता है और दुख से या तकलीफ से बचना चाहता है। तो वो सारी परिस्थितियां जो व्यक्ति में एंजाइटी या चिंता उत्पन्न करती हैं उनसे एडजस्टमेंट करना चाहता है और एडजस्टमेंट के लिए ही वो ज्यादातर बिहेवियर करता है। फ्रायड का ये मानना है कि लोग एंजाइटी यानी दुश्चिंता से बचाव के लिए Ego Defence Mechanism का यूज करते हैं। डिफेंस मैकेनिज्म वो मैकेनिज्म होते हैं जिनके द्वारा हमारा ईगो अपने आप को डिफरेंट टाइप की एंजाइटी यानी चिंता से बचा पाता है। इस तरह से ये Raksha Yuktiyaan यानी डिफेंस मैकेनिज्म वास्तविकता को विकृत कर चिंता को कम करने का एक तरीका होता है, क्योंकि ये वास्तविकताएं ही व्यक्ति में चिंता उत्पन्न करने वाली होती हैं। इसको एक एग्जाम्पल से समझिए। एक व्यक्ति को नौकरी नहीं मिल रही है जिसके कारण उसमें एंजाइटी उत्पन्न होती है, चिंता उत्पन्न होती है क्योंकि उसे नौकरी नहीं मिल रही है। अब अगर वो इस वास्तविकता को स्वीकार करता है कि नौकरी उसकी अपनी कमी के कारण नहीं मिल रही, यानी वो इतना योग्य नहीं है कि वो किसी नौकरी को प्राप्त कर सके, तो ऐसी सोच जब आती है तो व्यक्ति के अंदर चिंता उत्पन्न होती है। तो व्यक्ति उस वास्तविकता को क्या करता है, विकृत कर देता है। यानी व्यक्ति अपने अंदर ये विचार डेवलप कर सकता है कि आजकल नौकरियां घूस देने पर ही मिलती हैं और मैं घूस देकर नौकरी प्राप्त नहीं करना चाहता। तो इस तरह से उसने रियलिटी को क्या कर दिया, थोड़ा सा विकृत कर दिया, उसे वो एक्सेप्ट नहीं कर रहा है। लेकिन ये सारी चीजें अचेतन स्तर पर होती हैं। डिफेंस मैकेनिज्म का यूज करने पर व्यक्ति की एंजाइटी यानी चिंता कम हो जाती है, क्योंकि वो वास्तविकता को स्वीकृत ना करके विकृत कर देता है। क्योंकि वास्तविकता को स्वीकार करने पर व्यक्ति का ईगो हर्ट होता है। Raksha Yuktiyaan सामान्य और अनुकूली होती हैं। सामान्य यानी सभी व्यक्तियों के द्वारा ये कम या ज्यादा प्रयोग की जाती हैं और ये अनुकूली होती हैं, यानी कि इनसे इनका प्रयोग करने पर व्यक्ति चिंता से समायोजन करता है। वैसे तो डिफेंस मैकेनिज्म का यूज यानी Raksha Yuktiyaan का प्रयोग सभी व्यक्ति करते हैं, लेकिन कुछ लोग जो इन Raksha Yuktiyaan का उपयोग सीमा से ज्यादा करते हैं तो ऐसे लोगों में वास्तविकता बहुत ज्यादा विकृत हो जाती है और ऐसे लोग कुसमायोजक व्यवहार विकसित कर लेते हैं, यानी उनके अंदर से एडजस्टमेंट बिल्कुल हट जाता है और उसकी जगह माल एडजस्टमेंट आ जाता है, यानी वो परिस्थिति के साथ समायोजन नहीं कर पाते। वैसे तो Raksha Yuktiyaan बहुत सारी हैं, लेकिन आपके कोर्स में पांच Raksha Yuktiyaan हैं, तो हम उन्हीं के बारे में समझेंगे। सबसे पहले बात करते हैं दमन यानी रिप्रेशन की। दमन में वो विचार या व्यवहार जो कि व्यक्ति में चिंता उत्पन्न करने वाले हैं, उनको चेतना से हटाकर, यानी जो कॉन्शियस लेवल होता है उससे हटाकर अनकॉन्शियस लेवल पर यानी अचेतन स्तर पर भेज दिया जाता है। जब व्यक्ति किसी व्यवहार या विचार को अचेतन स्तर पर भेज देता है यानी चेतना से हटा देता है, यानी उसका दमन कर देता है, व्यक्ति का वो विचार, व्यवहार या उसकी जो इच्छा या भावना होती है उसके प्रति वो बिल्कुल भी अवेयर नहीं होता। हमारी ऐसी बहुत सारी फीलिंग्स, इमोशंस या हमारी इच्छाएं यानी कि डिजायर्स होते हैं या हमारे थॉट्स होते हैं जो कि चिंता उत्पन्न करने वाले होते हैं, हमें तनाव देने वाले होते हैं, स्ट्रेस में डालने वाले होते हैं। ऐसे में ये सभी फीलिंग्स, इमोशंस, डिजायर्स और थॉट्स अनकॉन्शियस में चले जाते हैं, यानी उनका दमन हो जाता है और व्यक्ति ऐसे फीलिंग्स, इमोशंस और डिजायर के प्रति बिल्कुल भी अवेयर नहीं होता, उसे इसके बारे में पता ही नहीं लगता। अब हम बात करते हैं प्रक्षेपण यानी प्रोजेक्शन की। प्रक्षेपण में लोग अपने विशेषकों, विशेषज्ञ यानी उसके व्यक्तित्व के गुण, विशेष रूप से दोष या कमियां जो होती हैं, उनको दूसरों पर आरोपित करता है। आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि कोई बच्चा कम मार्क्स लाने पर या फिर exam में फेल हो जाने पर अपनी कमी को स्वीकार करने के बजाय उस कमी को दूसरों के ऊपर आरोपित करते हैं। जैसे पेपर आउट ऑफ कोर्स आया था, या टीचर ने पढ़ाया नहीं था, या क्वेश्चन पेपर बहुत टफ था, या हमें मम्मी पापा दूसरे कामों में लगा कर रखते थे जिससे हम पढ़ नहीं पाए। आप लोगों ने वो मुहावरा सुना होगा, नाच न जाने आंगन टेढ़ा, यानी व्यक्ति जो होता है उसके अंदर कमी है, उसको डांस नहीं आता, लेकिन वो इसके लिए आंगन को यानी जो डांस फ्लोर है उसको ब्लेम दे रहा है। तो प्रक्षेपण में व्यक्ति अपने दोषों या अपनी कमियों को दूसरों पर आरोपित करता है और ऐसा करने पर व्यक्ति की जो एंजाइटी होती है, व्यक्ति की जो चिंता होती है, वो समाप्त हो जाती है, क्योंकि व्यक्ति की तो कोई गलती ही नहीं है यहाँ पर, गलती तो दूसरे की है, क्योंकि व्यक्ति ये मान लेता है कि उसकी गलती नहीं है बल्कि गलती दूसरे की है। अस्वीकरण यानी डेनियल, इस रक्षा युक्ति में व्यक्ति वास्तविकता यानी रियलिटी को पूरी तरह से नकार देता है, बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करता। मान लीजिए एक व्यक्ति जो कि एड्स का पेशेंट है, वो अपनी बीमारी को बिल्कुल ही अस्वीकृत कर देता है, नकार देता है कि मुझे तो एड्स हो ही नहीं सकता। जैसे बिल्ली को सामने देखकर कबूतर आंखें बंद कर ले और ये बोले कि बिल्ली नहीं है, यानी वो यहाँ पर वास्तविकता को नकार रहा है, एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, क्योंकि अगर वो वास्तविकता को स्वीकार करता है तो उसके अंदर एंजाइटी आएगी। मनुष्य भी सेम इसी तरीके से अगर व्यक्ति ये एक्सेप्ट करता है कि उसे इस तरह की कोई बीमारी है, यानी वास्तविक स्थिति को स्वीकार करता है, तो उसे एंजाइटी होती है, इसलिए वो वास्तविक स्थिति को बिल्कुल अस्वीकार कर देता है, नकार देता है। इससे उसकी चिंता कुछ समय के लिए समाप्त हो जाती है। अगली रक्षा युक्ति है प्रतिक्रिया निर्माण, रिएक्शन फॉर्मेशन। प्रतिक्रिया निर्माण या रिएक्शन फॉर्मेशन में व्यक्ति अपनी वास्तविक भावनाओं और इच्छाओं के ठीक विपरीत व्यवहार करता है, यानी व्यक्ति के मन में जो भी फीलिंग्स या डिजायर हैं उनके ठीक अपोजिट बिहेवियर करता है, क्योंकि जो उसकी भावनाएं या इच्छाएं यानी कि जो उसकी फीलिंग्स और डिजायर्स हैं वो हो सकता है समाज विरोधी हो या समाज के द्वारा स्वीकार्य ना हो, यानी समाज उसको अप्रूवल न देता हो। तो ऐसे में व्यक्ति अपने मन की जो भी भावनाएं या इच्छाएं होती हैं उनके ठीक विपरीत व्यवहार करता है और ऐसा करने पर उसकी चिंता कम हो जाती है और उसका ईगो सेफ हो जाता है, यानी ईगो की रक्षा हो जाती है। उदाहरण के लिए आप लोगों ने अक्सर सुना होगा कि जो करप्ट लोग होते हैं यानी भ्रष्ट लोग होते हैं वो करप्शन के अगेंस्ट बड़ी-बड़ी बातें करते हैं, यानी भ्रष्टाचार के विरोध में बड़ी-बड़ी बातें करते हैं। तो उनका ऐसा बिहेवियर रिएक्शन फॉर्मेशन का उदाहरण है। युक्तिकरण यानी रैशनलाइजेशन। युक्तिकरण में एक व्यक्ति अपनी ऐसे भावनाओं या व्यवहारों या एक्टिविटी या फिर फीलिंग्स जिनके पीछे कोई अच्छा रीजन नहीं है उनको वो रीजनेबल बनाता है, यानी उनके पीछे अच्छे कारण देता है, अच्छे तर्क देता है ताकि उनको एक्सेप्ट किया जाए, यानी उनको स्वीकार्य बनाने का प्रयास करता है ताकि लोग उसे एक्सेप्ट कर ले, उनकी बातों को, उनके द्वारा जो कार्य किए गए हैं या जो उनकी फीलिंग्स हैं उनको लोग एक्सेप्ट कर लें, दुनिया स्वीकार कर ले। युक्तिकरण में व्यक्ति अपनी बातों को या अपने किए हुए काम को उचित ठहराने के लिए झूठे कारण देता है या झूठे तर्क देता है। मान लीजिए एक व्यक्ति नौकरी के लिए इंटरव्यू देने गया और वहां उसका सिलेक्शन नहीं हुआ। व्यक्ति को नौकरी क्यों नहीं मिली इसके लिए उसके पास कोई अच्छा तर्क नहीं है, तो वो इसके लिए झूठे तर्क बनाने का प्रयास करता है कि वहां तो इंटरव्यू में घूस चल रहा था और मैं घूस देकर नौकरी नहीं हासिल करना चाहता, मैं नौकरी अपने हमेशा अपने योग्यता के बल पर, अपनी काबिलियत के बल पर हासिल करना चाहता हूँ, इसलिए मैं वहां से चला आया। यहाँ समझने वाली बात यह है कि जो भी लोग डिफेंस मैकेनिज्म या रक्षा युक्तियों का उपयोग करते हैं वो इनके प्रति अवेयर नहीं होते, यानी कि इससे अनभिज्ञ होते हैं, क्योंकि सारे डिफेंस मैकेनिज्म अचेतन स्तर पर काम करते हैं। हर रक्षा युक्ति यानी जितने भी डिफेंस मैकेनिज्म है वो सभी चिंता के द्वारा जो असुविधा उत्पन्न होती है, यानी व्यक्ति एंजाइटी के कारण जो अनकंफर्टेबल होता है, तो उस अनकंफर्टेबल वाली फीलिंग से ईगो को बचाने का एक तरीका होता है। यानी हम रियलिटी को जब एक्सेप्ट करते हैं तो हमें एंजाइटी होती है और जब हमें एंजाइटी होती है तो हम अनकंफर्टेबल हो जाते हैं। तो एंजाइटी से जो अनकंफर्टेबल की फीलिंग होती है उसी से ईगो को बचाने के लिए डिफेंस मैकेनिज्म्स यूज किए जाते हैं। और ये मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ कि डिफेंस मैकेनिज्म व्यक्ति अवेयर होकर यूज नहीं करता, यानी इसका उपयोग जब व्यक्ति कर रहा होता है तो उसे खुद भी नहीं पता होता और अचेतन स्तर पर वो इसका प्रयोग कर जाता है। फ्रॉइड का ये मानना है कि जितने भी डिफेंस मैकेनिज्म हैं उनका यूज करने से व्यक्ति एंजाइटी और स्ट्रेस से बच जाता है। विशेष रूप से इन्होंने प्रोजेक्शन यानी प्रक्षेपण की बात की है कि प्रक्षेपण के उपयोग से दुश्चिंता और दबाव कम होता है। बहुत सारे मनोवैज्ञानिकों ने फ्रायड के द्वारा बताए गए रक्षा युक्तियों यानी डिफेंस मैकेनिज्म का समर्थन नहीं किया है। एग्जाम्पल के लिए फ्रायड ने ये दावा किया कि प्रोजेक्शन यानी प्रक्षेपण के उपयोग से एंजाइटी और स्ट्रेस कम होता है, लेकिन बहुत सारी स्टडीज में जो रिजल्ट्स आए हैं उनके द्वारा इस बात का समर्थन नहीं होता, यानी प्रोजेक्शन के द्वारा एंजाइटी और स्ट्रेस कम नहीं होता, ऐसा बहुत सारी स्टडीज के रिजल्ट्स बताते हैं। लेकिन फिर भी हम सिगमंड फ्रायड के द्वारा बताए गए डिफेंस मैकेनिज्म के इम्पोर्टेंस को कम नहीं आंक सकते और हम सभी अपनी लाइफ में एंजाइटी से बचने के लिए, स्ट्रेस से बचने के लिए इन रक्षा युक्तियों का कम या ज्यादा मात्रा में प्रयोग करते रहते हैं और इनके द्वारा एंजाइटी और स्ट्रेस से काफी हद तक बचाव होता है। सो व्यूवर्स, ये थी आज की क्लास। कैसी लगी आज की क्लास? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया और मेरे चैनल के दूसरे वीडियोस आपको पसंद आ रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने वैल्यूएबल कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिए। धन्यवाद।